तो दोस्तों ये है Realme 8 Pro और आज के इस वीडियो में हम इसी Realme 8 Pro के bootloader को अनलॉक करेंगे। और एक बार सबसे पहले हम आप लोगों को बता दें कि चाहे Realme 8 हो या फिर Realme 8 Pro, अब सारे डिवाइस जो कि Android 11 पे लॉन्च हुए हैं उन सारे डिवाइस के bootloader को अनलॉक किया जा सकता है। फाइनली Realme ने अब इसके अनलॉक को सपोर्ट करना शुरू कर दिया है। तो कैसे अनलॉक कर पाएंगे चलिए आपको पूरी डिटेल्स में बताते हैं, लेकिन उससे पहले सबसे पहले आपको सेटिंग्स के अंदर लिए चलते हैं। सेटिंग्स में यहाँ पर आप देख सकते हैं अबाउट फोन में आ चुके हैं हम। Realme 8 Pro आप यहाँ पर देख सकते हैं और R M X three zero eight one अगर हम यहाँ पर आपको डिटेल्स में दिखाए तो, तो इसी डिवाइस में अभी हम अनलॉक करेंगे bootloader को। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये Android 11 पे फिलहाल रन कर रहा है और Android 11 पे रन करने वाले सारे डिवाइस के bootloader को अब हम अनलॉक कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर बैक कर लेते हैं। कुछ सेटिंग्स सबसे पहले आपको करनी होंगी। सेटिंग्स क्या करना है देखिए, अभी आपको अबाउट फोन में ही रहना है। यहाँ पर बेसबैंड पे टैप करना है, बिल्ड नंबर पर पांच सात बार टैप करेंगे, आपका जो है डेवलपर मोड ऑन हो जाएगा। डेवलपर मोड में फिर आपको जाना होगा और एडिशनल सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पर डेवलपर मोड मिलेगी, यहाँ पर जाना है और उसके बाद जो है OEM unlock, इसको आपको ऑन कर देना है जो कि पहले से ही अनलॉक है। और उसके बाद नीचे जाना है और USB डिबगिंग मोड, इसको भी आपको ऑन कर देना है, बस आपका काम हो गया। OTG कनेक्शन को ध्यान रहे कि ऑन करके रखेंगे, नहीं तो आप bootloader unlock करने जाएंगे, कहेंगे कि कमांड ही नहीं आ रहा है, यानी कि हमारा डिवाइस डिटेक्ट ही नहीं कर रहा है, इसलिए OTG कनेक्शन को पहले ही हम ऑन कर लेंगे। अब आपको जरूरत होगी एक एप्लीकेशन की जो कि deep test APK आता है, जिससे सारे एप्लीकेशन, जिससे Realme के सारे फोन्स को हम यहाँ पर अनलॉक करते हैं। तो ये है deep testing APK, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर हमने इसको इंस्टॉल कर दिया है। पहले क्वेरी आपको दिखा देते हैं और ये रहा क्वेरी एप्लीकेशन नॉट सबमिटेड। तो यहाँ से अप्लाई नाउ पे टैप करना है और फिर आई हैव एग्री करेंगे, यानी कि टर्म एंड कंडीशन को एग्री करके सबमिट एप्लीकेशन कर देंगे। तो एप्लीकेशन जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब बैक आ जाएंगे और क्वेरी को यहाँ से चेक करते रहेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि एप्लीकेशन सबमिटेड फॉर अप्रूवल, थोड़ा देर हमको वेट करना है, उसके बाद हमारा एप्लीकेशन जो है अप्रूव कर दिया जाएगा। तो सेटिंग्स के अंदर आ जाते हैं और यहाँ से एक बार फिर से आपको दिखा देते हैं Realme 8 Pro six G B one twenty eight G B variant, sorry यहाँ पर Realme 8 Pro है और R M X three zero eight one आप देख सकते हैं, six G B one twenty eight G B और इसी में हम अभी bootloader unlock करेंगे। तो चलिए आप चेक कर लेते हैं deep testing APK को कि हमारा जो है यहाँ पर अप्रूवल मिला है या फिर नहीं। तो यहाँ पर एप्लीकेशन अभी प्रोसेस में है, तो थोड़ा देर वेट करना होगा उसके बाद। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को हम थोड़ा सा स्किप कर देते हैं और इसके bootloader को अनलॉक करने के लिए चलिए वीडियो को स्किप नहीं करते हैं, बाकी के जो प्रोसेस है वो हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो बाकी के प्रोसेस क्या है कि आपको कोई दूसरा फोन लेना है या फिर लैपटॉप। लैपटॉप में आपको ADB ड्राइवर इंस्टॉल कर लेना है या फिर अगर कोई दूसरा फोन है तो दूसरा फोन के हेल्प से भी आप bootloader को अनलॉक कर सकते हैं। तो हमारे पास ऑलरेडी Realme का एक और फोन है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं।
तो यहाँ पर जो है ना आपको एक बगजाइगर नाम से एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होगी, लेकिन उससे पहले ना आपको इस फोन में भी क्या करना है, ओटीजी कनेक्शन को ऑन कर लेना है, नहीं तो पता चलेगा कि आपका जो है डिवाइस डिटेक्ट ही नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर आ जाइएगा और यहाँ से जो है आप ओटीजी यहाँ पर सर्च कर लेंगे तो बेहतर होगा, ओटीजी, और यहाँ से ओटीजी कनेक्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं ओटीजी को हमने ऑन कर दिया है। अब जो है हम बूट लोडर को काफी आसानी से अनलॉक कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर अब चेक कर लेते हैं एक बार कि अभी तक जो है हमारा एप्लीकेशन अप्रूव हुआ है या फिर नहीं Realme 8 Pro के अंदर। तो यहाँ पर deep testing APK पे हम टैप कर लेते हैं और यहाँ से अप्रूवल को चेक कर लेते हैं। अभी तक जो है अप्रूवल पेंडिंग है, तो अब जो है वीडियो को यहाँ पर स्किप करना होगा। तो दोस्तों एप्लीकेशन के लिए अप्लाई किए हुए पांच मिनट से ऊपर लगभग हो चुके हैं। तो चलिए एक बार फिर से क्वेरी स्टेटस पर चेक कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन जो है हमारा अप्रूव हो चुका है। अभी एक बार फिर से आपको दिखाएंगे डिवाइस के सेटिंग्स में आके, अबाउट फोन में दिखाएंगे आपको Android 11 पे रन करा है Realme 8 Pro RMX 3081। अब चलिए यहाँ पर जो है डीप टेस्टिंग को स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ से चलिए एक बार बैक से भी आपको दिखा देते हैं, ये है Realme 8 Pro, ठीक है। अभी Android 11 बेस्ड कितने भी फोन है उस सभी में आप bootloader unlock किए जा सकते हैं। तो स्टार्ट deep testing APK पे हमको टैप करना है। ध्यान रहे ओटीजी इनेबल होना चाहिए दोनों ही फोन्स में जिससे आप करेंगे, या फिर पीसी से करते हैं तो पीसी में भी ड्राइवर इंस्टॉल होना चाहिए। प्रोसेस बाकी सब सेम होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फास्ट बूट मोड में डिवाइस आ चुका है, स्टेटस यहाँ पर लॉक हो रखा है। तो चलिए अब इसको हम यहाँ से अनलॉक करते हैं। तो इसको साइड में कर लेते हैं और दूसरा फोन जिससे हम इसके बूट लोडर को अनलॉक करेंगे वो हम ले आते हैं सामने और इस डिवाइस से कनेक्ट कर देते हैं Realme 8 Pro को। तो चलिए यहाँ पर Realme 8 Pro को भी कनेक्ट कर ही लेते हैं और बूट लोडर अनलॉक करने की प्रोसेस को हम बताएंगे आप लोगों को। लेकिन मैं यहाँ पर बूट लोडर अनलॉक नहीं करूंगा क्योंकि बूट लोडर अनलॉक करने से सारा डाटा जो है हमारे फोन का वो डिलीट हो जाएगा। दोस्तों मैंने कोई भी बैकअप नहीं किया है, बस आप लोगों के लिए वीडियो मैं बना रहा हूं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही कनेक्ट किया है इस फोन से, और यहाँ पर नोटिफिकेशन जो है वो आ चुकी है क्योंकि बगजाइगर नाम की एप्लीकेशन हमने पहले ही डाउनलोड कर रखी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिवाइस कनेक्टेड है। अब यहाँ पे आपको टैप करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है फास्ट बूट डिवाइसेस। तो चलिए यहाँ पर हम फास्ट बूट, देखिए यहाँ पे इससे पहले कि आप बूट लोडर अनलॉक करें सारा डाटा कहीं पे बैकअप कर लेंगे तो बेहतर होगा क्योंकि सारा डाटा आपका यहाँ से जो है खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों मेरे डाटा केबल में कुछ इशू था जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही थी, डिवाइस डिटेक्ट नहीं हो रहा था। तो फाइनली हमने डाटा केबल को रिप्लेस कर दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अभी भी Realme 8 Pro ही है। आप लोगों को लगेगा कि वीडियो स्किप किया तो फिर डिवाइस चेंज किया है, नहीं दोस्तों, यहाँ पर Realme 8 Pro है। अब चलिए यहाँ पर जो है इसके बूट लोडर को हम अनलॉक कर लेते हैं।
तो चलिए अब जो है डिवाइस थोड़ा सा यहाँ पर स्टेबल नजर आ रहा है मुझे। तो यहाँ पर जो है ना आपको यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए यहाँ पर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से कमांड देना है, यहाँ पे टाइप करना है फास्ट बूट डिवाइसेस। तो यहाँ पर इंटर करेंगे तो यहाँ पर देखिए डिवाइस जो है यहाँ पर डिटेक्ट हो चुका है। अब जो है फास्ट बूट फ्लैशिंग अनलॉक आपको डाल देना है, फास्ट बूट फ्लैशिंग अनलॉक कुछ इस टाइप से, और यहाँ से इंटर करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस डिवाइस में जो है वो अनलॉक करने के लिए जो है यहाँ पर पूछ रहा है। तो चलिए इस डिवाइस को पहले हम साइड कर लेते हैं और अब बारी इस फोन की। तो देखिए यहाँ पर हमने पहले ही कहा था कि Bootloader unlock करके आपको दिखाएंगे, ना कि मैं Bootloader unlock करूंगा। तो पेन को साइड में रख लेते हैं ताकि अगर गलती से ही मैं टच कर दिया यहाँ पे तो हो सकता है Bootloader unlock हो जाए और ऐसे में सारा डाटा जो है मेरा वेस्ट हो जाएगा, इसीलिए मैं नहीं चाहता हूं कि अभी इसको अनलॉक करूं। तो यहाँ पर जो है आप वॉल्यूम डाउन और अप की मदद से यहाँ पर जो है देखिए यहाँ पर वॉल्यूम डाउन से अनलॉक the bootloader यहाँ पर आप देख सकते हैं। चलिए थोड़ा सा और फोकस करते हैं इस पे, अभी आपको दिखाते हैं, थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं। अभी देखिए वॉल्यूम अप करेंगे, volume up, volume up, volume down. Volume down से जो है यहाँ पर ही आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। थोड़ा सा फोकस कर लेते हैं। चलिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉल्यूम डाउन से ऊपर नीचे आप कर सकते हैं unlock the boot loader, unlock unlock the boot loader, यानी कि अनलॉक करना है तो नीचे वाले पे हाईलाइट होना चाहिए और पावर बटन प्रेस कर देंगे, और Bootloader unlock नहीं करना है तो आपका जो है ऊपर वाले पे रहेगा और पावर बटन प्रेस करेंगे तो अनलॉक नहीं होगा। तो मुझे अभी फिलहाल नहीं करना है तो do not unlock the boot loader पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके कर लेंगे। लेकिन आप लोग अनलॉक the Bootloader पर क्लिक करके इसके Bootloader को काफी आसानी से अनलॉक कर सकते हैं। तो इस तरीके से Realme 8 Pro ही नहीं बल्कि Realme 8, 8 Pro, Realme Android 11 पे जितने ही फोन रन करते हैं ना, उन सारे के Bootloader को काफी आसानी से आप अनलॉक कर सकते हैं। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ये थे Realme 8 Pro के Bootloader unlock करने की प्रोसेस। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर कोई भी दिक्कत होती है तो टेलीग्राम ग्रुप में आप ज्वाइन हो सकते हैं या फिर हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, आपके हर कमेंट का हम रिप्लाई करेंगे। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, दीजिए इजाजत, thank you.